इस तरीके से फेस के अनचाहे बालों को हटाने के बाद दोबारा से उसकी ग्रोथ बिल्कुल ना के बराबर आएगी और आपका स्किन रेड भी नहीं होगा, दाना भी नहीं निकलेगा, प्लस आपका स्किन डार्क भी नहीं होने वाला है इस रेमेडीज के थ्रू।
चेहरे के अनचाहे बालों को लेकर हम सब महिलाएं बहुत ज्यादा परेशान रहती है, चाहे वो एक टीनेजर गर्ल हो या तो एक महिला हो। unwanted hair, facial hair और इसको हटाने के चक्कर में हम बहुत कुछ अपने फेस पे लगाते हैं ताकि इससे परमानेंट हमें छुटकारा मिल जाए, पर ऐसा होता नहीं है। बिन बुलाए मेहमान की तरह दोबारा से वो टपक आता है। facial hair की ग्रोथ दिन प्रतिदिन बढ़ने लगती है। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? टाइटल देख के तो आप लोग को समझ में आ गया होगा कि आज किस तरह का वीडियो मैं शेयर कर रही हूँ। अभी मैं जा रही थी अपने ओठों के ऊपर का बाल जो है निकालने के लिए, तो सोची हूँ कि आप लोग के साथ भी मैं शेयर कर दूं। अभी मुझे कहीं जाना है, लेकिन अभी मैं देखी हूँ तो मेरे ओठों के ऊपर थोड़ा बहुत बाल दिख रहा है। कोई नहीं चाहता है कि उनके फेस पे बाल हो, पर ये बिन बुलाए मेहमान की तरह टपक आता है। हर किसी के फेस पे बाल होता है, किसी के फेस पे कम और किसी के फेस पे ज्यादा। मेरे फेस पे अभी फिलहाल बहुत कम है। आप लोग के लिए इतना अच्छा अच्छा रेमेडी शेयर करती हूँ, जिसको लगा करके मैं अपने फेस पे आप लोग को दिखाती हूँ। उसके वजह से जो मेरा facial hair का ग्रोथ है वो बहुत ज्यादा कम हो गया है, पहले की अपेक्षा बहुत ज्यादा कम हो गया है। तो अभी थोड़ा बहुत बाल दिख रहा था, तो अभी मैं जा रही थी हटाने, तो सोची हूँ कि आप लोग के साथ भी शेयर कर दूं। आप लोग के साथ भी ऐसा होता होगा कि अचानक से कहीं जाना पड़े और facial hair की ग्रोथ बहुत ज्यादा हो गई हो, फेस पे बाल दिखना स्टार्ट हो गया हो, पार्लर जाने की बिल्कुल भी टाइम नहीं है, तो इस रेमेडीज को यूज करके आप भी दो मिनट में साफ कर सकते हैं, जो कि अभी मैं करके आप लोग को दिखाने वाली हूँ रिमूव करके। तो ज्यादा बातें ना करते हुए फ्रेंड चलिए देख लेते हैं कि इसे किस तरीके से बनाना है, कैसे लगाना है। तो जब तक मैं अपने फेस को क्लीन कर रही हूँ तब तक आप लोग देख लीजिए कि इस रेमेडी को आपको किस तरीके से बनाना है। उससे पहले छोटा सा रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि अगर आप मुझे पहली बार देख रहे हैं, इस चैनल पर पहली बार आए हैं, तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा, क्योंकि आपको इस चैनल पर इसी तरह का वीडियो देखने को मिलेगा। तो जब तक मैं अपने फेस को गुलाब जल से क्लीन कर रही हूँ तब तक आप लोग उस रेमेडीज को देख लीजिए कि किस तरीके से बनाना है। उसके बाद पूरा step by step facial hair को रिमूव करके मैं आप लोग को दिखाऊंगी इस वीडियो में। तो कहीं भी जाइएगा मत, वीडियो पर बने रहिए। अगर आप अपने अनचाहे बालों से परेशान हो गए हैं, तरह तरह का उपाय करके थक चुके हैं, लेकिन मन चाहा रिजल्ट नहीं मिल रहा है, तो इस वीडियो को पूरा देखिए और एक लाइक करके अपने फ्रेंड और फैमिली में शेयर जरूर करिएगा। तो चलिए देख लेते हैं।
तो इसे बनाने के लिए आपको एक बाउल ले लेना है फ्रेंड। इसमें आपको ऐड कर देना है थोड़ा सा हल्दी। अगर आपके पास वाइट टर्मरिक है तो उसे भी यूज कर सकते हैं, पर किचन का ले रहे हैं तो बहुत कम लीजिएगा। तो थोड़ा सा मैं यहाँ पे हल्दी ले रही हूँ। हल्दी क्या काम करेगा, जब हम अनचाहे बालों को हटाते हैं तो स्किन डार्क होने लगता है। बहुत सारे लोगों के साथ ये समस्या होता है, तो ये आपके कलर को फेयर करेगा। एंटीबैक्टीरियल्स गुण पाया जाता है, तो इसलिए थोड़ा सा आपने हल्दी ले लेना है।
अब इसमें आपको ऐड कर देना है तीन से चार चम्मच चीनी, जो कि हम लोग चाय बनाने में यूज करते हैं रेगुलर बेस पे। तीन से चार चम्मच आपको खड़ा चीनी ले लेना है। चीनी का पाउडर हमें नहीं लेना है। अगर आप इसे ज़्यादा बनाना चाहते हैं तो इसकी क्वांटिटी थोड़ा सा और आप बढ़ा लीजिएगा। अपने हाथ और पैर के अनचाहे बालों को हटाना चाहते हैं तो थोड़ा सा बढ़ा लीजिएगा। अब इसमें आपको ऐड कर देना है आधा चम्मच भर के नींबू का रस। परेशान मत होइए कि आपकी स्किन को नींबू का रस नहीं सूट कर रहा है। हमें सिर्फ उसी एरिया पे लगाना है जहाँ का बाल हम हटाना चाहते हैं, तो परेशान मत होइए। एक चम्मच भर के नींबू का रस इसमें डाल देना है, क्योंकि बहुत सारे लोगों के साथ ऐसा होता है कि जब भी वो नींबू का रस यूज करते हैं तो उनके फेस पे दाना निकल जाता है। तो इस तरीके से यूज करके एक बार देखिएगा, आपकी स्किन को नुकसान बिल्कुल भी नहीं करेगा। तीन से चार चम्मच चीनी है, थोड़ा सा हल्दी, एक चम्मच नींबू का रस, तीनों को अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें आपको डाल देना है एक चम्मच शहद। बहुत सारा ऐसा भी कमेंट आता है कि मेरे स्किन को शहद नहीं सूट करता है, तो शहद को आप स्किप कर सकते हैं। और ये आपके facial hair को हटाने के लिए काफ़ी मदद करेगा, स्किन को टाइट बनाए रखेगा। anchahe बालों को हटाते समय स्किन में थोड़ा सा खिंचाव होता है, जिसके वजह से स्किन थोड़ा सा लूज होने का चांस रहता है, तो इसलिए थोड़ा सा शहद आप जरूर डालिएगा ताकि आपका स्किन लूज ना हो। अब इसे एक दूसरे बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं फ्रेंड, क्योंकि हमें इसे गैस पे रखना है तो कांच का बाउल तो रख नहीं सकते, तो इसलिए मैं स्टील के बाउल में इसे ट्रांसफ़र कर ले रही हूँ। आप लोग देख सकते हैं। अब इसमें आपको ऐड कर देना है तीन से चार चम्मच पानी, मतलब कि आप तीन चार चम्मच चीनी लिए हैं तो उतना ही आपको पानी इसमें डाल देना है। एक चम्मच नींबू का रस था तो तीन चम्मच पानी आप ले लीजिएगा। इसे अच्छे से आपको मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद गैस पे रख करके गैस का फ्लेम बिल्कुल कम कर दीजिएगा और चलाते रहिएगा, ठीक है, ताकि ये नीचे से जले ना। हमें बिल्कुल वैक्स की तरह इसे बनाना है, तो इस बात का ध्यान देना है कि इसे आप चलाते रहिएगा। चलाते हुए इसे हमें पकाना है तीन से चार मिनट। तो गैस पे रखकर इसे मैं तीन से चार मिनट पका ली हूँ। ये पूरी तरह से वैक्स बन गया है और आप लोग इसका कलर देख सकते हैं। इसे लगाने से एक तो अनचाहा बाल भी हटेगा, दूसरे में आपके फेस पे निखार भी आएगा। तो आप लोग देख सकते हैं इसका कलर। इसे मैं फेस पर लगा करके भी आप लोग को दिखाऊंगी कि किस तरीके से anchahe Baal हट जा रहे हैं दो से तीन मिनट में। तो आप लोग इसका कलर देखिए। अब इसे चलिए देख लेते हैं कि किस तरीके से लगाना है। उससे पहले आपको कुछ बातों का ध्यान देना है जो कि आगे वीडियो में आप लोग को बताने वाली हूँ, बने रहिएगा। आप लोग देख सकते हैं बिल्कुल एक तार बन रहा है पतला, ज़्यादा इसे हमें गाढ़ा नहीं करना है, नहीं तो पूरी तरह से स्किन पे वो चिपक जाएगा और निकालना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होता है। तो इसी तरीके से आपको बनाना है। तो चलिए देख लेते हैं कि इसे किस तरीके से लगाना है, कैसे निकालना है, पूरी जानकारी आप लोग को मैं देने वाली हूँ।
तो मेरा फेस भी अच्छे से क्लीन हो गया है। आप लोग रेमेडीज भी देख लिए हैं कि किस तरीके से बनाना है। इसे बनाना बहुत ज्यादा आसान है, बच्चे भी बना सकते हैं और एक आप टीनेजर गर्ल हैं तब भी आप इसे लगा सकती हैं। इसमें कोई भी सोचने वाली बात नहीं है कि आपकी स्किन को नुकसान करेगा। जैसे जो टीनेजर गर्ल होती हैं उनका स्किन थोड़ा सा सेंसिटिव होता है, तो वो लोग अपने स्किन पे कुछ भी लगाने से बचती हैं, तो बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है। इस रेमेडीज को आप स्किन पे अपने लगा सकती हैं, अपने फेस पे। पर एक बात को ध्यान देना है जो कि आगे वीडियो में आप लोग को बताने वाली हूँ, वीडियो पर बने रहिएगा।
क्योंकि आज का वीडियो बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है फ्रेंड। तो अभी मैं अच्छे से स्किन को क्लीन कर ली हूँ, जहां पर मुझे बाल हटाना है उस एरिया को मैं क्लीन कर ली हूँ गुलाब जल से, आप लोग देख सकते हैं। मेरे फेस पे अभी कोई मेकअप नहीं था, मैं ऐसे ही आप लोग के सामने आ गई हूँ, क्योंकि मैं अभी anchahe Baalon को हटाने जा रही थी तो कुछ भी मैं अपने फेस पे नहीं लगाई हूँ, जो कि आप लोग देख सकते हैं। कॉटन बिल्कुल क्लीन है। तो अब इसे लगाना कैसे है आप लोग को, तो जैसे कि आप लोग देख सकते हैं कि ये रेमेडी बन के तैयार हो गया है फ्रेंड। तो इस तरीके से कोई भी आपके पास कपड़ा हो, जैसे कि जीन्स भी हुआ या तो कॉटन का हुआ, ले सकते हैं। आप लोग देख सकते हैं अभी फिलहाल मेरे पास जीन्स का कपड़ा नहीं है, तो इस तरह का पट्टी तीन से चार आप काट लीजिए। अब आपको इसे किस तरीके से लगाना है, तो सबसे पहले आपको करना क्या है कि जो ये पेस्ट है, वैक्स है, इसे आपको लगाना है उस एरिया पे जहां पे बहुत ज्यादा बाल है, ठीक है फ्रेंड। तो अपोजिट डायरेक्शन में करके आप लोग लगाइएगा। आप लोग वीडियो में देख सकते हैं कि किस तरीके से मैं इसे लगा रही हूँ। लगाने के बाद ये जो पट्टी है इसे अच्छे से इस पे चिपका देना है और इसे एक बार में हल्का फुल्का दर्द होता है, मतलब जैसे कि आपको पता चलेगा चींटी काट रही है ना, उसी तरीके से आपको पता चलेगा, बिल्कुल भी पेन नहीं होता है, पता नहीं चलता है। तो आप लोग देख सकते हैं कैमरा में नहीं दिख रहा होगा क्योंकि मेरे ओठों के ऊपर बहुत कम बाल है तो उतना ज्यादा नहीं दिख रहा होगा, लेकिन रोआ जो है वो काफी ज्यादा निकल गया है। तो एक से दो बार आपको इसी तरीके से और कर लेना है। इस पे अच्छे से आप चिपका लीजिएगा। स्किन कितना ज्यादा क्लीन दिख रहा है। अब इधर का बाल भी क्लीन कर लेते हैं। यहाँ पर भी हल्का फुल्का रोआ होता है। मेरे फेस पे बाल नहीं है फ्रेंड, मैं आप लोग को बता दे रही हूँ, मेरे फेस पे बाल बहुत कम है, ना के बराबर है। जो रोआ होता है बिल्कुल बारीक, वही रोआ है मेरे फेस पे, बाकी बाल बिल्कुल भी नहीं है। तो यहाँ पर भी लगा लेते हैं और लगा करके इस तरीके से जो कपड़ा है उसको चिपका दीजिएगा, ठीक है। और अपोजिट डायरेक्शन में आपको इसे क्लीन करना है। ऐसे नीचे से पकड़ के स्किन बिल्कुल क्लीन हो गया है। इतना अच्छा रिजल्ट देता है। जब मुझे ऐसा लगता है कि फेस पे हल्का फुल्का रोआ दिखना स्टार्ट हो गया है तो मैं इसे यूज करके एक से दो मिनट में साफ कर लेती हूँ। पार्लर तो मैं बिल्कुल भी नहीं जाती हूँ anchahe Baalon को हटाने के लिए, क्योंकि मेरे फेस पे बाल एक तो है भी नहीं, हल्का फुल्का रोआ है तो इससे काम चल जाता है। मेरे वीडियो को आप लोग देखा करिए अगर मुझे पहली बार देख रहे हैं तो। इसी तरह का वीडियो मैं आप लोग के लिए बनाती हूँ, बहुत ही हेल्पफुल होता है, तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिएगा।
है, जितना भी बाल था पूरी तरह से साफ हो गया है। और आप लोग वीडियो में देख सकते होंगे कि स्किन कितना ज्यादा क्लीन दिख रहा है। मैं ऐसे नहीं बोल रही हूँ, कैमरा में आप लोग को शायद नहीं दिख रहा होगा, लेकिन मेरे फेस का जितना भी बाल था, रोआ था, पूरी तरह से साफ हो गया है। और हाईली रिक्वेस्ट आप लोग से कर रही हूँ कि अगर आपको कहीं इंस्टेंट जाना है, पार्लर जाने का बिल्कुल भी टाइम नहीं है, तो इसे आप लोग एक बार ट्राई जरूर करिएगा, आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। और एक बार इसे इस तरीके से बनाकर यूज कर लेते हैं तो फिर आप इसके दीवाने हो जाएंगे, क्योंकि अमेजिंग रिजल्ट देता है। और एक बात मैं और आप लोग से बताना चाहती हूँ, अगर आप एक टीनेजर गर्ल हैं तो पार्लर बिल्कुल भी मत जाइएगा, मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रही हूँ, क्योंकि आपका स्किन टाइम से पहले लूज होगा, आपके फेस पे बहुत सारा स्किन प्रॉब्लम देखने को मिलेगा। अनचाहे बालों को हटाने के लिए, facial hair को रिमूव करने के लिए होम रेमेडीज का यूज करिए। केमिकल ट्रीटमेंट बिल्कुल भी मत कराइए, क्योंकि अभी आपका स्किन नाजुक है, सेंसिटिव है, तो बिल्कुल भी केमिकल ट्रीटमेंट कराने की जरूरत नहीं है। होम रेमेडीज के थ्रू आप अनचाहे बालों को भी हटा सकती हैं। तो इस तरीके से गीली हैंकी ले लीजिए और जहां का बाल आप हटाई हैं वहां का स्किन अच्छे से आपको क्लीन कर लेना है। ठीक है फ्रेंड, क्लीन करने के बाद बर्फ जरूर लगाइएगा, उसके बाद ही कोई मॉइस्चराइजर का यूज करिएगा, क्योंकि जब हम अनचाहे बालों को हटाते हैं तो पोर्स ओपन हो जाता है, पोर्स पूरी तरह से खुल जाता है। तो उसको टाइट करने के लिए, सिंक करने के लिए आपको बर्फ लगाना जरूर चाहिए, क्योंकि इससे क्या होगा कि जो facial hair का ग्रोथ है दिन प्रतिदिन कम होने लगेगा। तो फेस पे बर्फ जरूर लगाइएगा। तो आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। फ्रेंड, अगर आप लोग को ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर न्यू है और आपको इस टाइप का वीडियो देखना पसंद है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा। आगे आप लोग को किस टॉपिक पर वीडियो देखना है कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो मैं आप लोग से मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।